हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। और इतने दिन से मेरी वीडियो मैंने डाला नहीं, तो आप सोच रहे होंगे क्यों नहीं डाला। गाइस, जैसे कि पंद्रह तारीख को रात को मुझे फीवर बहुत ज़्यादा हो गया था। जैसे मेरा बर्थडे चौदह को मेरा बर्थडे होता है, पंद्रह को मुझे फीवर चढ़ गया। <laughs> रात को बहुत ज़्यादा ही चढ़ा, एक सौ दो फीवर था गाइस, और उतर ही नहीं रहा था, इतना तेज़ फीवर था ना। और सारे घर वाले डर गए थे कि इसको क्या हो गया। फिर घर वालों ने मुझे पट्टी वगैरह की है, ठंडे पानी से पट्टी किया, फिर भी एक सौ एक फीवर हो गया। ऐसे करते करते सुबह हो गई। फिर मेडिसिन घर में पड़ा था, मैंने वो खाया था, दो तीन बारी उन्होंने खिलाया घर वालों ने, फिर भी फीवर उतरने का नाम ही नहीं ले रहा था। बस फिर उसके बाद सुबह हुआ, सुबह होने के बाद हम हॉस्पिटल गए, हॉस्पिटल से मेडिसिन लिया। मैं डर गई, मुझे बहुत ज़्यादा, मैं बीमार हुआ तो मुझे बहुत डर लगता अपना कि क्या हो गया, क्यों हुआ, मतलब ऐसे क्वेश्चन है खुद मेरे मन में चलता रहता है ना कि क्या हुआ। तो फिर डॉक्टर ने मुझे मेडिसिन दिया, कहते घबराने की ज़रूरत नहीं है, फीवर नॉर्मल है, वो उतर जाएगा। मुझे फीवर जब होता है, ये हर बार यही है, ऐसा नहीं मुझे होता है तो बहुत ज़्यादा होता है, मतलब ऐसा नहीं कि नॉर्मल हुआ, ऐसा नहीं हो, काफ़ी मतलब एकदम एक सौ दो, एक सौ तीन, एक सौ एक तो मुझे होना ही होना है, इससे ज़्यादा नहीं, इससे सॉरी कम नहीं। फिर उसके बाद घर आए, डॉक्टर कहते हैं एक घंटे तक आपका मेडिसिन खाओगे तो एक घंटे तक आपका फीवर उतर जाएगा। फिर मेरा फीवर उतर गया गाइस। फिर मैं क्या, फिर डॉक्टर ने पूछा कि क्या हुआ, कैसे कुछ गलत खाया कि क्या खाया। इतना तो मैंने खाया नहीं था, थोड़ी सी पास्ता ही खाया था और मैंने ज़्यादा केक ही। फिर मैंने डॉक्टर कहते हैं ठंड लग गई है आपको। फिर मैंने ऐसे हुआ गाइस जैसे कि घर वालों ने सभी जने ने मेरे फेस में इतना केक लगा दिया था, बाल में भी केक लगा दिया था। पहले तो मैंने फेस साफ किया था ना बर्थडे वाले दिन, उसके बाद मैंने रात को नहा ली, मतलब रात को क्यों शाम को ही नहा लिया, छः सात बजे तक मैंने नहा लिया, सिर भी धो लिया सारा ना। उसके करके मुझे ठंड लग गई और काम भी मैंने बहुत ज़्यादा किया था, कितना केक ही केक केक ही केक हुआ था। और जैसे कि बस यही बोला उन्होंने, बोला ठंड लग गई है। फिर मेडिसिन वगैरह तो उन्होंने दिया था, बहुत अच्छे से सही होगी मैं, गॉड के करके बहुत सही होगी और बहुत अच्छा लग रहा है। और थोड़ी सी मेरा गला थोड़ी सी है क्योंकि मेडिसिन जैसे गर्म होते हैं उसके करके मेरा गला खुश्क सा है, गला खुश्क सा है मेरा मेडिसिन करके, क्योंकि मेडिसिन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है उसके करके। और मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आपके सामने बात कर रही हूँ। मैंने सोचा चलो आपसे बातें करूँ, अपने बात शेयर करूँ। यार बर्थडे मनाओ ठंड में, फेस में और बाल में मत लगाओ यार, बैंड बज जाती है और जैसे मेरी बजी हुई है। और कुणाल ने बहुत हेल्प कराया, बहुत एक अच्छा बच्चा है और एक बेटा बहुत अच्छा है, उसने बहुत केयर की मेरी। मुझे उठने घर वाले कोई नहीं दे रहा था, खाओ पियो।
जूस वगैरह पियो, बैठ जाओ, सो जाओ, लेट जाओ, रेस्ट करो। कितना सो टीवी मूवी बहुत देखी मैंने, इतना <laughs> मूवी देखा बहुत ही ज़्यादा। जब बीमार हुई ना, जब डॉक्टर ने बोला खिचड़ी खाओ, दलिया खाओ, दलिया तो खा लिया, खिचड़ी तो अंदर नगाने के लिए भी मेरा मन नहीं कर, क्योंकि मैं खिचड़ी पसंद ही नहीं करती हूँ। फिर भी मैंने खाया ईमानदारी से, मैंने बोला सही होना है, खिचड़ी खाओ। खाया और सही हो गई और बहुत अच्छा लग रहा है। और बस यही है, मैंने बोला चलो आपसे शेयर करूं। बीमार जब हो जाता तो बंदा वीडियो बनाने में मन भी नहीं करता, सेहत नहीं ठीक है तो कुछ काम करने का मन नहीं करता। जैसे मेरा भी नहीं कर रहा था, मेरा बिल्कुल नहीं मन कर रहा था कि मैं वीडियो बनाऊं, क्या है क्या नहीं, क्योंकि मुझे मुझे होता है कि मैं जल्दी सही हो जाऊँ, बस कि ये नहीं कि मैं जल्दी जल्दी सही हो जाऊँ, मैं उठूँ, मुझे ये होता है। मैं ऐसे नहीं होता ज़्यादा बेड में बैठो वो करो, लोगों को पता नहीं आप सबको कैसा होता है कि नहीं, किसी को नहीं होता होगा ना। वैसे कोई बीमार हो तो थोड़ी अच्छा लगता है कि वीडियो बनाओ और बीमार होके बेड में सो नहीं, उठो, एंजॉय करो, घूमो फिरो, अपनी मर्जी से खाना बनाओ, अपनी मर्जी से पसंद का खाना खाओ। अब फीके फीके खाना खाओ ना, मिर्च वाला नहीं, कुछ नहीं। अब तो खा रही हूँ, अब तो ऐसा नहीं कुछ नहीं, अब सब कुछ खा रही हूँ और बिल्कुल ठीक हूँ। तो बस यही कहना था। फल फ्रूट खा लेते हैं। और आज भी मैं इतना वीडियो गाइस बनाऊंगी नहीं, क्योंकि आपसे शेयर ही करना था कि ये सब है हुआ मुझे, तो इस करके। और बस, और जैसे कि गाइस अब थोड़ी देर अब हम एप्पल खा लेते हैं। और बस अपनी सेहत को स्ट्रॉन्ग रखिए, काढ़ा वगैरह पिए, और ठंड भी बहुत ज़्यादा है, बस यही है। और यार ठंड से बचिए और अपने बच्चों को बचाइए, खुद को बचाइए। और ठंड जैसे हम पहले कह रहे थे ना, ठंड आ ही नहीं रहा, आ ही नहीं रहा, अब ठंड काफ़ी ज़्यादा हो गया, बहुत ही ज़्यादा। हमारे इधर तो पंजाब में तो धूप निकला ही नहीं है, तो आपके उधर निकला है कि नहीं निकला मुझे बताना नहीं, पता नहीं मुझे। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके उधर मौसम कैसा है। हमारे तो अभी बहुत ज़्यादा ठंड हुआ पड़ा है। तो चलिए एप्पल कट लेते हैं। अब तो मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मस्त एंड कैट एंड जिसको कहते हैं। तो चलिए अब चलते हैं। बहुत सो लिया इतने दिन से, इतना सोए ना, इतना लेटे ना कि आपको क्या बताऊं। और वीडियो भी मैं कम बनाऊंगी गाइस। तो चलिए किचन पर आ गई हूँ, अब एप्पल काटती हूँ।
ये देखिए गाइस यहाँ पे मम्मी एप्पल खा रहे हैं। और सेहत के लिए गाइस काफ़ी अच्छा है, आप सभी को भी खाने चाहिए और आपको काढ़ा भी पीना चाहिए।
हम्म। और काला नमक के साथ गाइस एप्पल मुझे बहुत पसंद है, बहुत ही ज़्यादा, और मुझे बहुत अच्छा लगता है एप्पल खाने में।
जी गाइस बहुत टेस्टी होता है, मैं भी खाता हूँ गाइस। अब हम आपसे
गाइस जैसे कि मैंने एप्पल वगैरह खा लिया है, अब मैं थोड़ी देर बैठूंगी, टीवी देखूंगी, फिर मैं खाऊंगी खाना। और मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि हमारे घर में अभी तक क्रिसमस के गुब्बारे लगे हुए, बैलून लगे हुए, क्योंकि जब हम उतारते हैं ना, हमने डबल टेप लगाया हुआ है, वो जब उतारते तो दीवार भी, दीवार से ना ये जो कलर वो किया होता वो निकलने लग पड़ता, उस करके हमने उतारा ही नहीं, हमने बोला अपने आप ही निकल जाएगा। आधे निकल गए, आधे अभी रहते, मैं आपको दिखाऊंगी अभी।
ये देखिए गाइस हमारे बैलून लगे। ये मत सोचना कि मेरे बर्थडे का है, बर्थडे का मैंने हम लोग ने कोई डेकोरेशन नहीं किया था, क्योंकि वो एक सरप्राइज़ था घर वाले जब भी आते हैं। ये देखिए ऐसा लगा हुआ, ये देखिए, और जो बचा बुचा हम सारा इधर रख देते हैं। ये फुस भी निकला हुआ है देखो, तो बस अच्छा लग रहा है। तो चलिए देखा गाइस अभी भी बैलून्स कितने ज़्यादा हैं और अभी भी नहीं फूटे, आधे फूटे हुए थे और निकल गए। और जैसे कि वो डबल टेप लगा हुआ तो हम लोग उसको ना ऐसे निकाल नहीं सकते, जब निकालो ना तो जो कलर है वो निकल आ रहा है, तो उसके करके हमने ऐसे ही लगा दिया हुआ है। और मैं आपको दिखाऊँगी अभी, रुको एक मिनट। ये देखिए गाइस यहाँ पर हमारा बैलून लगा था, यहाँ भी लगा था, यहाँ भी लगा, देखा जहाँ जहाँ से हमने बैलून हमने खुद उतारे थे, निकाले थे, वहाँ वहाँ से निशान पड़ गए। थोड़ी थोड़ी मैंने वैसे ही कलर कर दिया था, <laughs> नहीं तो और ये तो उस करके हम नहीं निकाल रहे कोई। ये हमने अपने मेरे बर्थडे में नहीं ये डेकोरेशन किया है, जस्ट ये पहले ही क्रिसमस का बैलून लगे हुए हैं। तो चलिए गाइस मैं थोड़ी देर रेस्ट कर लूँ, फिर मैं आपसे मिलूंगी। गाइस जैसे कि मैं रेस्ट कर लिया था और टीवी भी देख लिया, अब मैंने गरम गरम बनाया वाइट चने, ये देखिए। अब कुणाल को देने जा रही हूँ रोटी, ये है लंच। अभी हमने लंच किया नहीं था, अब हम जा रहे हैं लंच करने के लिए। चलो कुणाल को देते, ये लो कुणाल खाना खा लो।
ओके।
गाइस जैसे कि मैंने कुणाल को खाना दे दिया, अब मैं भी खाना खाती हूँ, फिर मैं खाना खाने के बाद आपसे मिलूंगी गाइस। गाइस जैसे कि मैंने खाना खा लिया, चने इतना टेस्टी बना था ना, मैं खाना ही बहुत टेस्टी बनाती हूँ। और जैसे ये देखिए हमारा काढ़ा रेडी हो रहा है और मैं काढ़ा पीने जा रही हूँ। सेहत के लिए काढ़ा बहुत अच्छा है और उबल रहा है, आपको दिख रहा होगा। तो बस उबल रहा है, फिर मैं गिलास में पाती हूँ, फिर मैं आपसे मिलूंगी। गाइस जैसे कि काढ़ा हमारा रेडी हो गया, ये देखिए हमारा काढ़ा रेडी है। अब हम पियेंगे और गरम गरम काढ़ा पीने का मजा ही कुछ और है। तो चलिए गाइस मैं पी लेती हूँ, फिर मैं आपसे मिलूंगी। गाइस कुणाल जैसे कि ये देखिए टीवी देख रहा हुआ, ये देखिए इधर कुणाल है, ये देखिए।
हेलो गाइस, अब हम एग खाते हैं और आपको भी खानी चाहिए, आपने अपनी सेहत अच्छी रखनी है तो हम खाते हैं अंडे, एग खाएंगे, उसके बाद आपसे हम मिलते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए गाइस।
हाँ जैसे कि गाइस एग खाना बहुत जरूरी है और ये रात का टाइम है, ये बजे हैं छः, हम अब एग खा रहे हैं और बहुत अच्छा लगता है।
जी गाइस,
तो चलिए मैं एग खा लेती हूँ, फिर आपसे मिलूंगी। गाइस जैसे कि हमने एग खा लिया हुआ है और बहुत अच्छा लग रहा है। एग खाने से हेल्दी शरीर हो जाता है और बहुत उसमें ताकत होता है। उबाला हुआ एग खाना चाहिए, बॉईल किया हुआ। और खाना, क्योंकि ठंड भी बहुत ज़्यादा है ना, अब बहुत ज़्यादा हो रही है। और हमारे इधर तो अभी मैंने बाहर जाके देखा बारिश हो रही है पंजाब में, तो बाप रे बाप रे कितना ठंड होगा ना, बहुत ज़्यादा ही हो रहा है। तो चलिए तो थोड़ी देर के बाद आपसे मिलेंगे guys, bye.
bye Bye.
गाइस हमने खाना भी खा लिया है और बज गए, दस बज गए हुए हैं। अब हम पीने जा रहे हैं दूध। आइए किचन पर आपको लेके चलती हूँ, दूध बनाते हैं और गर्म करते हैं और आज मैं नवे तरीके से दूध बनाऊँगी। पहले मैं हल्दी डालती थी, आज मैं क्या डालूँगी आप देखना ज़रूर। तो चलिए किचन पर। गाइस जैसे कि हम किचन पर आ गए, उबल रहा है, दूध उबल रहा है। ये देखिए, ये डेट्स है, ये खजूर है, इसको खजूर भी कहलाते हैं। ये हम खजूर डालेंगे सारा गाइस इसमें। तो इसको उबालेंगे अच्छी तरह से। जब तक ये दूध आधा थोड़ा सा कम ना हो जाए, तब तक हम इसको उबालते रहेंगे। तो बहुत अच्छा होता है गाइस, बहुत हेल्दी होता है और गर्म भी बहुत होता है ये खजूर खाने से, दूध में डाल के खाने में से तो बहुत बेनिफिट है गाइस। तो चलिए मैं उबालती हूँ, फिर मैं आपसे मिलूँगी। गाइस जैसे कि हमारा दूध रिज गया है मतलब बहुत ज़्यादा पक गया है, हमने दो तीन मिनट रखा था और ये रेसिपी नहीं है, जस्ट मैं क्या पी रही हूँ मैं आपको दिखा रही हूँ। और तो देखिए दूध हमारा कितना बढ़िया है, देखो कलर मस्त आया हुआ, बहुत अच्छा हुआ है। तो चलिए अब हम कप में डालते हैं, फिर हम आपसे मिलेंगे गाइस। गाइस जैसे कि मैंने दूध डाल लिया और देखिए, और कुणाल को भी देती हूँ, ये दूध रेडी है। तो चलिए चलते हैं। कुणाल टीवी होली वॉल्यूम कर रहा है। तो ये देखिए, ये लो कुणाल दूध
गाइस अब हम दूध पीते हैं। अब मैं ले लेता दूध।
बहुत ही टेस्टी बनाया है आज, बहुत स्पेशल, जो ऐसे नहीं कि मैंने हल्दी डाला, बहुत यम्मी दूध होगा।
जी गाइस काफ़ी टेस्टी है। काफ़ी बारी हमने पी है और बहुत अच्छा लगता है पीने में।
हाँ और ये तो बात सही है, और बहुत हेल्दी होता है गाइस, ऐसा नहीं कि कुछ ऐसा है। और खज, खजूर डालने से दूध इतना बढ़िया, और खजूर गर्म होता है, सेहत के लिए बहुत अच्छा है और आप बहुत बढ़िया है। और आप जरूर ट्राई करना है ऐसे, और ठंडियों में तो जरूर, क्योंकि गर्म होता है ना, हमारा शरीर गर्म रहेगा। तो चलिए गाइस मैं पी लेती हूँ, फिर मैं आपसे मिलूँगी। तो रुकिए, मैं थोड़ी टेस्ट करके आपको बताऊँ कैसा है, रुको। हाँ हाँ मीठा तो मौसम है बिल्कुल सही, क्योंकि मैं मीठा मैंने चीनी बिल्कुल नहीं पाया, इसमें मीठा था। तो चलिए तो पीते हैं। तो कुणाल देखो इधर, पी लो पी लो बेटा,
गाइस अब हम भी पीते हैं गाइस फिर आपके साथ मिलते हैं बाद में पीने के बाद। Bye bye.
बाय। गाइस जैसे कि हमने दूध पी लिया हुआ है और टाइम भी काफ़ी ज़्यादा हो गया, तो अब हम रूम में आ गए, हम सोच रहे हैं सो जाए, तो अब सोने जा रहे हैं। तो आज का वीडियो आपको आई होप कि अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो गाइस लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलेगा। अब गाइस मैं अब बनाऊंगी वीडियो, क्योंकि मैं ठीक हो गई हूँ, फीवर मेरा खत्म हो गया। तो चलिए गाइस नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। अलविदा, बाय, गुड नाइट।